नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BTH Brother प्लेटफॉर्म में। राष्ट्रीय में शिक्षा, this is Amin Aji from BTH brother. तो आज हम लोग इस लेक्चर में देखने वाले हैं 211 से लेकर इसमें टोटल 45 क्वेश्चन देखेंगे। सुपर फास्ट वीडियो चलेगा। इससे पहले सात लेक्चर हो चुका है, इसके डिस्क्रिप्शन में जाकर जरूर देखिएगा। तो बिना देर किए चलिए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। 211 कर रहा है, वह गुप्त राजा जिसे विक्रमादित्य की उपाधि दी गई थी कौन थे? चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त या कुमारगुप्त। तो कौन थे? इनका करेक्ट आंसर होगा दो सौ ग्यारह के चंद्रगुप्त द्वितीय को ही विक्रमादित्य कहा कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ बारह कह रहा है, निम्न में से कौन चीनी यात्री हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था? फाहियान, इत्सिंग, ह्वेनसांग। ये छेन सांग नहीं होगा, यहाँ पर होगा ह्वेनसांग। क्या होगा? ह्वेनसांग, या इनमें से कोई नहीं। तो दो सौ बारह का करेक्ट आंसर होगा ग, ह्वेनसांग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। दो सौ तेरह कह रहा है, हर्षवर्धन की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? प्रयाग, कन्नौज, थानेश्वर या मथुरा। तो कहाँ थी? दो सौ तेरह का करेक्ट आंसर होगा बी, कन्नौज में हर्षवर्धन के प्रारंभिक राजधानी थी, उसके बाद मथुरा किया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ चौदह नंबर का निम्नलिखित में से किसने शून्य का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? चरक, बराहमिहिर, आर्यभट्ट या इनमें से कोई नहीं। तो किसने किए थे? इसका करेक्ट आंसर होगा आर्यभट्ट, जहाँ से दशमलव प्रणाली की शुरुआत हुई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ पंद्रह नंबर, हूणों का प्रथम आक्रमण कब हुआ था? तीन सौ अंठावन ईसा पूर्व, चार सौ अंठावन ईसा पूर्व, पाँच सौ अट्ठावन ईसा पूर्व या छः सौ अंठावन ईसा पूर्व। कब हुआ था? तो दो सौ पंद्रह का करेक्ट आंसर होगा बी, चार सौ अंठावन ईसा पूर्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ सोलह नंबर कह रहा है, अंतिम बौद्ध राजा जो एक महान संस्कृति विद्वान और लेखक थे कौन थे? अशोक, बिंबिसार, कनिष्क या हर्षवर्धन। तो कौन से? दो सौ सोलह का करेक्ट आंसर होगा घ, हर्षवर्धन जो थे महान विद्वान और लेखक भी थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। कह रहा है दो सौ सत्रह नंबर, रत्नावली किसने लिखा? कालिदास, बाणभट्ट, हर्ष या भवभूति। तो किसने लिखा? दो सौ सत्रह का करेक्ट आंसर होगा सी, यानी हर्ष ने। हर्षवर्धन ने रत्नावली लिखी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ अठारह कह रहा है, गुप्तों की राज्य दरबार की भाषा थी पाली, प्राकृत, हिंदी या संस्कृत। तो कैसा थी? दो सौ अठारह करेक्ट आंसर होगा डी, संस्कृत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ उन्नीस कर रहा है, धर्मपाल किस धर्म के अनुयायी थे? ब्राह्मण धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म या वैष्णव धर्म। तो किस धर्म के अनुयायी थी धर्मपाल? दो सौ उन्नीस का करेक्ट आंसर होगा बी, बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। 220 का रहा है, पाल वंश के किस शासक ने मुंगेर में अपना राजधानी बनाई? धर्मपाल, देवपाल, गोपाल या बृहगपाल? किसने बनाई? 220 का करेक्ट आंसर होगा बी, देवपाल। देवपाल ने मुंगेर में अपनी राजधानी बनाई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ इक्कीस का रहा है, कुषाण जनजाति के अंतर्गत आता है यूची, ज्ञात्रिक, तेरई या इनमें से कोई नहीं। दो सौ इक्कीस का करेक्ट आंसर होगा ए, यूची। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। कह रहा है दो सौ बाईस, कुषाण राजवंश का प्रसिद्ध शासक कौन था? यानी प्रसिद्ध शासक कौन था? बिग फडफिसेस, कुजुल फडफिसेस, कनिष्क या वासुदेव। तो कौन से? दो सौ बाईस करेक्ट आंसर होगा सी, कनिष्क। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ तेईस कह रहा है, सातवाहनों की राजधानी स्थित थी अमरावती, पैठान, नालदुर्ग या मदुरई। तो कहाँ स्थित थी? दो सौ तेईस का करेक्ट आंसर होगा बी, पैठान, जो पेशावर में स्थित है। पाकिस्तान वर्तमान जो है उसी पेशावर है, वहीं पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ चौबीस नंबर, गंधार कला बहुत ही प्रभावित थी चीनी कला से, फारसी कला से, भारतीय कला से या हेलेनिक कला से। तो किससे प्रभावित थी? दो सौ चौबीस का करेक्ट आंसर होगा फारसी कला से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ पच्चीस का रहा है, निम्न में से कौन मौर्य काल में समाज की विशेषता नहीं थी? दासता, जातीय जड़ता, वेश्यावृत्ति या विधवा पुनर्विवाह। तो किसका साक्ष्य नहीं मिला है? दो सौ पच्चीस का करेक्ट आंसर होगा डी, विधवा पुनर्विवाह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ छब्बीस का रहा है, चौथी एवं अंतिम बौद्ध परिषद किसके द्वारा बुलाई गई थी? अशोक, कलाशोक, कनिष्क या हुविष्क। तो किसके द्वारा बनाई गई थी? इसका करेक्ट आंसर होगा ग, कनिष्क के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ सत्ताईस नंबर कह रहा है, भारत में मूर्ति यानी बुद्ध की पूजा किस राजवंश के काल के दौरान शुरू हुई थी? मौर्य, शुंग, कुषाण या गुप्त। तो किसके बीच हुई थी? दो सौ सत्ताईस का करेक्ट आंसर होगा सी, कुषाण वंश। कुषाण वंश के समय मूर्ति का पूजन प्रारंभ हुआ था, यानी बुद्ध की जो पहली बार मूर्ति का पूजन शुरू हुआ था कब? कुषाण वंश में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ अट्ठाईस का रहा है, प्राचीन भारत में कौन सी सामाजिक बुराई स्पष्ट रूप से अनुपस्थित थी? बहुविवाह, सती प्रथा, देवदासी प्रथा या पर्दा प्रथा। तो कौन सी अनुपस्थिति? इसका करेक्ट आंसर होगा घ, पर्दा प्रथा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ उनतीस का रहा है, चंद्रगुप्त मौर्य के प्रसिद्ध शिक्षक चाणक्य निम्नलिखित में से किस शिक्षक केंद्र से जुड़े थे? तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला या वैशाली। किससे जुड़े थे? इसका करेक्ट आंसर होगा तक्षशिला। नक्षशिला नहीं होगा, यहाँ पर तक्षशिला होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ तीस, कलिंग के शासक खारवेल ने अपनी सुरक्षा दी शैव धर्म, हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म या जैन धर्म के। तो दो सौ तीस का करेक्ट आंसर होगा डी, जैन धर्म। कलिंग के शासक खारवेल ने अपनी सुरक्षा किससे दी थी? जैन धर्म में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। दो सौ इक्कीस का रहा है, बौद्ध धर्म अपनाने के लिए अशोक को प्रभावित करने वाला भिक्षु कौन था? विष्णुगुप्त, उपगुप्त, अश्वघोष या उपाली? तो कौन थे? दो सौ इकतीस का सही आंसर होगा ख, उपगुप्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ बत्तीस का रहा है, किसने अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या के बाद मौर्य से सत्ता हथिया ली थी? पुष्यमित्र, अग्निमित्र, वसुमित्र या जयमित्र? तो किसने अपनाई थी? दो सौ बत्तीस का करेक्ट आंसर होगा क, पुष्यमित्र शुंग, यानी उसके बाद शुंग वंश की स्थापना हुई थी। तो पहला यही थे पुष्यमित्र शुंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ तैंतीस का रहा है, चंद्रगुप्त मौर्य अपना अंतिम समय बिताए, कहाँ बिताए? काशी में, पाटलिपुत्र में, उज्जैन में या श्रवणबेलागोला में? तो कहाँ बिताए थे? इनका करेक्ट आंसर होगा घ, श्रवणबेलागोला, जो कर्नाटक में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ चौंतीस का रहा है, मौर्य काल में सामान्यतः प्रयोग किया जाने वाला सिक्का कौन था? कार्पासण, करसापड़, निष्क, सुवर्ण या काकिनी? तो कौन था? दो सौ चौंतीस का करेक्ट आंसर होगा ए और डी, ये दोनों होगा, करसा, करसापड़ और काकनी, जो चांदी और तांबा का बना होता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ पैंतीस नंबर, कौन मौर्य राजा अमित्रघात की उपाधि धारण करते हैं? बिंबिसार, बिंदुसार, अशोक या चंद्रगुप्त? तो किन्हें अमित्रघात कहते हैं? बिंदुसार को। चलिए नेक्स्ट ख, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ छत्तीस का रहा है, जूनागढ़ शिलालेख किससे संबंधित है? बिंदुसार, अशोक, रुद्रदामन या हर्ष से? तो दो सौ छत्तीस का करेक्ट आंसर होगा बी, अशोक से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। दो सौ सैंतीस नंबर का निम्नलिखित में से कौन मौर्य काल के लिए एक महत्वपूर्ण स्रोत सामग्री का प्रतिनिधित्व नहीं करता है? साहित्यिक स्रोत, विदेशी वृत्तांत, मुद्रा शास्त्र साक्ष्य या पुरालेखीय स्रोत? तो कौन नहीं करता है? इसका करेक्ट आंसर होगा दो सौ सैंतीस का डी, पुरालेखीय स्रोत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ अड़तीस का रहा है, कनिष्क की राजधानी थी पुरुषपुर, प्रयाग, पैठान या कन्नौज? तो कहाँ थी? तो दो सौ अड़तीस का करेक्ट आंसर होगा ए, पुरुषपुर। कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? पुरुषपुर थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ उनतालीस का रहा है, बिंबिसार किस राजवंश के शासक थे? हर्यक वंश, नंद वंश, मौर्य वंश या शुंग वंश? तो कौन वंश के शासक थे? हर्यक वंश के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आगे बढ़ते हैं। दो सौ चालीस का रहा है, उस राज्य का नाम बताएं जिसने सबसे पहले युद्ध में हाथियों का प्रयोग किया था। कौशल, अवंती, मगध या चंपा? तो कौन सा इसका करेक्ट आंसर होगा? ग, मगध। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। दो सौ इकतालीस का रहा है, सिकंदर के आक्रमण के समय मगध पर किस वंश का शासन था? हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश या मौर्य वंश? तो कौन से वंश का था? इसका करेक्ट आंसर होगा ग, नंद वंश के, जो धनानंद थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ बयालीस को रहा है, निम्न में से कौन शासक मगध के उत्थान में उत्तरदायी था? चंद्रगुप्त, बिंदुसार, अजान शत्रु यानी अजात शत्रु या बिंबिसार। तो कौन थे? तो दो सौ बयालीस का करेक्ट आंसर होगा डी, बिंबिसार, जो हर्यक वंश के संस्थापक थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ तैंतालीस को रहा है, नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? महापद्मानंद, धनानंद, नवानंद या अज्ञात है। इसका करेक्ट आंसर होगा ख, धनानंद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ चौवालीस कह रहा है, किस शासक ने गद्दी पर बैठने के लिए अपने पिता की हत्या कर दी थी? तो किसने की थी? अशोक, सिमुक, अज्ञान शत्रु या कनिष्क। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ग, अज्ञान शत्रु यानी अजात शत्रु इनको कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ पैंतालीस को रहा है, निम्न में से किस विद्वान ने अज्ञ याज्ञवल्क्य को वाद विवाद के लिए चुनौती दी थी? घोष, अपाला, मैत्रेयी या गार्गी। तो कौन दे थे? इसका करेक्ट आंसर होगा घ, गार्गी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ छियालीस का रहा है, निम्नलिखित में से किस शिलालेख में अशोक ने करों में कुछ रियायत की घोषणा की? मास्की शिलालेख, भाब्रू शिलालेख, भूमिनी शिलालेख या तेरहवें शिलालेख। तो किसमें की थी? दो सौ छियालीस का करेक्ट आंसर होगा डी, तेरहवें शिलालेख में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। सैंतालीस का रहा है, निम्न में से कौन अशोक के अभिलेख खरोष्टी लिपि में है? लुम्बिनी, गिरनार, मास्की या साहबगढ़ी। तो कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा घ, साहबगढ़ी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आगे बढ़ते हैं। दो सौ अड़तालीस कह रहा है, निम्न में से कौन मौर्य राजा ग्रीक से अपने दरबार में एक सोफिस्ट यानी हेतुवादी चाहता था? चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक या कुषाण। तो कौन चाहता था? इसका करेक्ट आंसर होगा ख, बिंदुसार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आगे बढ़ते हैं। दो सौ उनचास कह रहा है, निम्न में से कौन कौन जैन संत चंद्रगुप्त से संबंधित है? उमास्वामी, स्थूलभद्र, हरिभद्र या भद्रबाहु। तो कौन थे? दो सौ उनचास का करेक्ट आंसर होगा डी, भद्रबाहु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ पचास का रहा है, रूपदर्शक मौर्य प्रशासक में क्या था? सोना एवं चांदी का परिरक्षक, सिक्कों का परिरक्षक, राजस्व संग्राहक या इनमें से कोई नहीं। तो दो सौ पचास का करेक्ट आंसर होगा सिक्कों का परिरक्षक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ इक्यावन का रहा है, जिस नाम से अशोक को उनके शिलालेख से संदर्भित किया गया है वह है चक्रवर्ती, देवराज, धर्मकीर्ति या प्रियदर्शी। तो प्रियदर्शी अशोक को क्या बोला जाता है? प्रियदर्शी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। दो सौ बावन कह रहा है, निम्न में से कौन लिपि प्राचीन भारत में दाएं से बाएं लिखी जाती थी? खरोष्टी, ब्राह्मणी, पाली, प्राकृतिक। तो कौन लिपि दाएं से बाएं लिखी जाती थी? खरोष्टी। और बाएं से दाएं कौन सी लिपि? ब्राह्मणी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ तिरपन कह रहा है, निम्न में से किसे सार्थवाहक कहा जाता था? दलाल, साहूकार, व्यापारियों का कारवो या तीर्थयात्री। तो किसे कहा जाता था? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, व्यापारियों की कारवो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दो सौ चौवन कह रहा है, अशोक के शिलालेख को सफलतापूर्वक पढ़ने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? चार्ल्स विल्किंस, दयाराम साहनी, श्याम शास्त्री या जेम्स प्रिंसेप। तो कौन थे? इसका करेक्ट आंसर होगा डी, जेम्स प्रिंसेप। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो सौ पचपन कह रहा है, अर्थशास्त्र में कितने तीर्थों का उल्लेख किया गया है? सोलह, अठारह, बीस या तीस। तो कितने तीर्थों का उल्लेख किया गया है? इसका करेक्ट आंसर होगा ख, अठारह तीर्थों का उल्लेख किया गया है। तो आज का क्लास यहीं पर समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।